चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि एक व्यापारी के पास अठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपया था। कितना रुपया था? अठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपया था। उसके बाद आगे क्या किया उसने? उसने चालीस रेडियो खरीदने का ऑर्डर कर दिया। भाई पैसा होती है तो ज़रूरतें और इच्छाएं भी बढ़ती हैं, तो उसने सोचा चलो कुछ थोड़ा धूम धड़ाका करते हैं, तो रेडियो के लिए ऑर्डर कर दिया। अब देखना फिर से, एक व्यापारी के पास अठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपया था, उसने रेडियो चालीस रेडियो खरीदने का ऑर्डर किया। कितना रेडियो? चालीस रेडियो खरीदने का ऑर्डर किया। प्रत्येक रेडियो का मूल्य बारह सौ रुपये था। प्रत्येक रेडियो का मूल्य कितना था? बारह सौ रुपया था, क्योंकि अब दो सौ वाला जमाना चला गया है ना, मॉडर्न व्यापारी था। तो इस खरीदारी के बाद उसके पास कितनी शेष राशि बचेगी, कितना रुपया बचेगा, ये बताना है। अब आप सोचो कैसे गुणा ganit करोगे, क्या करना है, बस यही जानना जरूरी है। मैं आपको बहुत आसान लहजे में समझाऊंगा, कभी ना भूलोगे। एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ लो। क्वेश्चन जितनी बार पढ़ोगे दिमाग में उतनी बार बैठेगा। ये मत सोचना बार बार काहे क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन पढ़ना बहुत जरूरी होता है। जितनी बार पढ़ोगे उतनी चीज़ें इसमें कि आपके दिमाग में आएंगी। फिर से पढ़ो। एक व्यापारी के पास अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये थे, उसने चालीस रेडियो खरीदने के लिए ऑर्डर किया। प्रत्येक रेडियो का मूल्य बारह सौ रुपये था। तो बताओ कि अब व्यापारी के पास कितना रुपया बचा, मतलब खरीदारी करने के बाद कितना बचेगा। जैसे आप शॉपिंग करते हो, लगभग हर कोई करता होगा, चाहे बॉयज है या गर्ल्स हैं, कुछ ना कुछ अपने अपनी ज़रूरतें बढ़ती रहती हैं, लोग मंगाते रहते हैं। तो आप लोग के बैंक में कुछ पैसा होता है, अमाउंट होता है भाई, कुछ लोगों के लाखों में होता है, कुछ लोगों के हज़ारों में होता है, कुछ लोगों में सौ में होता है, सैकड़ों में। तो जब आप खरीदारी करते हैं, शॉपिंग करते हैं, तो जो पैसा डिवाइड होता है आपके अकाउंट से, उसके बाद कुछ बचता है ना, तो बस वही हिसाब इसमें बताना है। कैसे करोगे, एक एग्जाम्पल समझ लो छोटा सा। इधर साइड में ये व्यापारी व्यापारी किनारे रख दो। हम लोग छोटे आदमी हैं, छोटी छोटी बात पहले शुरू करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास सौ रुपया था, ठीक है, सौ रुपया था, और हमने क्या किया, सौ रुपया में हमने ज़्यादा कुछ तो नहीं ले पाएंगे, हम मान लो कि बीस पेन का ऑर्डर किए। क्या किया हमने, हमारे पास सौ रुपया था, हमने बीस पेन का ऑर्डर कर दिया, और प्रत्येक पेन का जो मूल्य था वो पाँच रुपया था। पाँच रुपये वाली सस्ती वाली पेन हमने क्या किया, ऑर्डर किया, मतलब ये छोटी वाली, ठीक। अब हमें ये बताना है, आपको बताना है इसको कि फिर हमारे पास कितना रुपया बचेगा।
चलो बताओ कितना रुपया बचेगा। हमारे पास सौ रुपये थे, हमने पाँच पाँच रुपए वाली बीस पेन ऑर्डर कर दिया। अब बताओ हमारे पास कितना रुपया बचेगा। आप सभी इसको बता लोगे आसानी से ना, बता लोगे ना। अगर आप इसको बता लोगे तो फिर इसको बताने में काहे नानी मर रही है। भाई नानी नहीं मरनी चाहिए। बताइए, देखिए सिंपल सी बात है, आप ये जानते हो कि प्रत्येक पेन बीस रुपया सॉरी पाँच रुपये की मिलेगी और हमने मंगाए हैं बीस पेन। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले आप लिखोगे कुल कितने की शॉपिंग किया गया, इसको आप निकालोगे, है ना। फिर कुल कितना रुपया था उसमें से घटा दोगे, जो होगा वही बच जाएगा। तो कुल शॉपिंग कितने की हुई, बीस का पाँच में गुणा करो, बीस पंचे सौ रुपया की हमने शॉपिंग किया और सौ ही रुपया हमारे पास थी, तो हम क्या करेंगे, सौ में से सौ घटाएंगे, यानी हमारे पास कुछ भी नहीं बचा, जीरो बचा। वैसे भी हमारे पास कुछ बच नहीं पाता है, ये बहुत बुरी आदत है। तो बस वही हुआ जिसका मुझे डर था, है ना, समझ गए ना। इसका मतलब एक भी रुपया नहीं बचेगा। तो अब अब रुपया बचे या ना बचे उससे नहीं मतलब है, मतलब ये है कि ये सवाल कैसे लगेगा। क्या करोगे अब आप समझ गए होंगे, मैं आपको हल करने का तरीका बताता हूं। आप लोग पहले लिखोगे, लिखो जल्दी से फटाफट लिखो, हल लिखो। यहाँ पर सेवन नंबर क्वेश्चन है यार, ये काम काहे नहीं कर रही भाई, काहे को मुसीबत हो रही है। हाँ सेवन नंबर क्वेश्चन लिखो, हल डाल के लिखो, हल मतलब वो लिखने वाला। व्यापारी के पास कुल रुपए बराबर अठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे लिखा। व्यापारी के पास कुल रुपए बराबर अठहत्तर हजार पाँच सौ। नीचे लिखिए, व्यापारी ने व्यापारी ने कुल शॉपिंग की या फिर खरीदारी की, खरीदारी नहीं समझोगे, शॉपिंग सब समझते हैं, है ना। व्यापारी ने कुल खरीदारी की बराबर कितने की, भाई चालीस रेडियो खरीदा था बारह बारह सौ रुपया वाला, तो कितने की खरीदारी किया वो, मल्टीपल कर लो, बारह चौक अड़तालीस, यानी वो व्यापारी इसी मूड में अठहत्तर हजार का सॉरी अड़तालीस हजार का रेडियो मंगा लिया। आप नीचे लिखो, व्यापारी के पास शेष धनराशि, लिखो भाई साहब लिखो, यहाँ पे कुछ आ, मनोरंजन वाला काम नहीं होने वाला है, बहुत ही गड़बड़ क्लास है ये, काम करना पड़ेगा यहाँ पर, हम लिख के नहीं दिखाएंगे, सबकी छाप लो फटाफट, बस दिमाग नहीं हिले, लिख दें और उतार लो, दिमाग हिलाना पड़ेगा यहाँ पे। व्यापारी ने कुल खरीदारी की हो गया अड़तालीस हजार का, व्यापारी के पास से धनराशि बराबर अठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे माइनस का अड़तालीस हजार, घटा लो। देखो यार सिंपल सी बात है, घटाने का ये एक फंडा अपना लो। अड़तालीस हजार में से, ओ सॉरी अठहत्तर हज़ार से जब अड़तालीस हज़ार घटाते तो कितना आता पता है? तीस हज़ार आता, क्योंकि अड़तालीस हज़ार में तीस हज़ार जोड़ोगे तो हो जाएगा अठहत्तर हज़ार, तीस हज़ार आता ना। लेकिन लफड़ा ये पाँच सौ बानवे का है तो ये पाँच सौ बानवे साथ में बच जाएगा, घटा लोगे तो हमारे पास आएगा तीस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपया। यानी इतना अच्छा व्यापारी था वो, काला धन वाला था या ब्लैक धन वाला था, लेकिन कैसे भी था कि इतना खरीदारी के बाद भी उसके पास ढेर सारा पैसा बच गया, तीस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये, है ना। नोट कर लो जल्दी से, छाप लो फटाफट, उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम सब।